सब्सक्राइब कर लिएगा और वीडियो अच्छी लगे बच्छों तो लाइक कीजेगा और सब्सक्राइब कर लिजेगा चैनल को भी तो चलिए स्टार्ट करते हैं डूएल नेचर ऑफ इलेक्ट्रों तो देखे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या है मैं आप यह पूछेंगे तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मैंने आपको पूरे डिटेल में पढ़ाया वच्छों लिंक डिस्क्रिप्शन आप बस स्टार्टिंग का भी कुछ देख लोगे तो आपको कुछ-कुछ मोटा-मोटा आइडिया हो जाएगा कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो है वह प्रूफ करता है कि आपके इलेक्ट्रॉन का कैसा नेचर होता है पार्टिकल नेचर होता है उसके बाद फरदर आ इह पर निया है परटेकल स्दिरी सुंपरी मों हुआ है यी कर दिया चैण से स्केटरिंग कड्य पर निक्ल सीड मैं different करते हैं ये आपको बताती हूं परकशन जो प्रोड्व करता है जस्ट लárik एकसरें की तरफ और भी इस माध्यम सने होकर इसे होकर जैसे आ या यह निकल सीट है इसे होकर लोल रस किया निफ्रेक्षन का अर्थ है कि फेले-ट्थ है एक पे Justice को एक परोगा यह तो उसके आम्प्रिस्ट्यूड में यह तो बढ़ाती होत dong तो घटावती होती है ठीक है यानि कि इंक्रीज करता है या डिक्रीज करता है ठीक है लेकिन उन दोनों बातों का अलग मीनिंग है वो फिसिक्स के अंदर आपको पढ़ना है कि जब दोनों पॉजेटिव होता है तब क्या हो जाता है दोनों निकेटिव होता है तो क्या होता ह सोपरंफोज करते एक को PAL करते हैं दुशरे को ओवर राप करते करते हैं अब यह दो प्रोपार्टी दाओ कर्ता ने देखा कि यह इलक्ट्रां कहा और वेव नेचर हो गया हो घो तो आप इसको कंप्लीटली ऐसे ही लिख सकते हैं कहीं कोई परिशानी नहीं हो गया आपको इसी थयोरी को आगे मोडिफाइ किया डी ब्रोगली सहाब ने और उन्होंने कहा कि कोई भी एनी पाइनी मैटर पार्टेकेल जो की मोशन में होगा वो कैसा होगा बेवनेचर भी सोग करेगा यानि कि वो डुएल नेचर होगा क्या कहा गया एनी मैटर पार्टकल पार्टटकल तो वो है ही है और उप स्टों वे वो करेगा यह किसने का डी ब्रागिली सहाब ने कहा यही है डी भ्रागिली का एक्वेशन दी ब्रागिली थियोरी हम लोग ऊसका बनाएंगे अब ने कहा according तो दियान रखेगा कि जो भी पार्टिकल इन मोशन होगा वो डूएल नेचर सो करेगा यह दम से मैंने एमसी क्यूज बहुत सारा बता है आपको अटामिक स्ट्रक्चर से रिलेटर उसमें यह क्वेशन था कि मुविंग पार्टिकल के लिए बात की जाती है अगर और मुविंग पार्टिकल है तो वो बेव नेचर भी फो करेगा तो यह होगा डी ब्रॉगली का थियोरी तो माण लिजे कि मास ओफ पार्टिकल एम है भी वेलॉग सिटी औपार्टिकल है और लेमडा अगर वेव लेंथ है तो एकॉर्डिंग टुदी ब्रॉगली एकुएश M into V momentum, physics में आपने पढ़ा होगा पहले भी momentum mass into velocity equals to momentum संबेख बोलते हैं इसे हिंदी में तो ये हो गया D. Brogley का equation, इससी से हम लोग D. Brogley से related जितने questions आएंगे, उनको solve करेंगे, अब ये जो चीज आया ये कैसे आया, उसी को कहते है D. Brogley derivation तो इस पो भी हम लोग देख लेते हैं कि कैसे करेंगे, ठीक है तो देखे, D. Brogley का जो derivation होगा, वो combination of, combination of combination of Einstein equation and Planck's equation है, ठीक है इन दोनों के basis पर ही इन्होंने derivation दिया है, तो देखे, according to Einstein equation Einstein का equation से क्या होता है from, Einstein equation e equals to mc square इसको first माल लीजिये from तो from, from Planck's equation e equals to h new हमें पता है, तो from first and second from first and second ee cancel हो जाएगा, तो mc square बराबर क्या बचा h new, ठीक है, तो new के जगा हम क्या लिख सकते है, new क्या है, frequency है, और frequency के जगा हम क्या लिख सकते है, c by lambda, ठीक है यह पढ़ाया है, मैंने आपको पहले, आपको प्ले लिस्क त्यार है, यह रिलेशन का उसमें सारा वीडियो अब लेबल है, आप देखेंगे, यह रिलेशन मैंने आपको पढ़ लेम्डा, इसलिए, लेम्डा इकोल स्टू, h by mc, h by mc हो गया, यह जो c आप देख रहें न, यह है, velocity of light, इसे आप क्या कर दे, velocity of particle से चेंज कर दे, velocity of light, ठीक है, तो इसे हम लोग क्या कर सकते है, c को बराबर कर देते हैं भी, बराबर क्या, velocity of particle, ठीक, तो यह particle, तो यह जखे, भी हो गया, तो आप क्या कर सकते है, लेम्डा बराबर, h by mb, और अभी जस्ट बताया है, आपको mb के जगा हम क्या ले सकते है, h by p, क्यों, p उपर बताया था आपको, कि p क्या है, m, m into v, momentum, equals to kya, p, हैंना, बताता है, अभी जस्ट, m into v, momentum है, और momentum को सो करते है, p से, तो बस यहां पर p भी लिख सकते हैं, तो लेम्डा equals to h by p, तो देखे, यह depend करता है, कि information कैसा दे रखा है, ठीक है, information पर डिपेंड करेगा, पूरा-पूरा, अगर m भी वालू होगा, तो इससे बना लेंगे, अगर momentum पता होगा, तो इससे बना लेंगे, बात आ रही समझ में, आपको question solve कैसे करेंगे, उसके लिए यह बता रही हूँ, बाकि यह equation आपका solve होगया, यह हमारा de-brogly, derive होगया, de-brogly equation आपका derive होगया, यही न था, या तो lambda equals to h by mb, या तो lambda equals to h by p, और p क्या है, momentum है, ठीक है, m क्या है, आपको सुरू में ही बता दि planks constant है, ठीक है, यहाँ पर हम लोगों ने de-brogly equation को derive कर लिया, dual nature of electron को समझ लिया, कहां से de-brogly, कैसे उनको derive करना है, यह अगर question आगया de-brogly equation, तो आपको यह पूरा theory जहां से पढ़ाया है न, यहां से, यहां से de-brogly जहां से start हुआ, यहां से start करते हुए, आपको यहां साही गया होगा, आगया है समझ में तो like कर दिजे, share कर लिजे और subscribe कर लिजे चैनल को with bell icon, क्योंकि इस से related अगले वीडियो में मैं आपको इसका related numerical भी बताऊंगी कैसे solve करना है, numerical थ्योरी पढ़के रखे, numerical आपको अगले class में बताया जाएगा, तो मिलते हैं आपसे next class में